नमस्कार बच्चों, अब मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको Super 100 एंट्रेंस टेस्ट जो कि 23 अगस्त 2020 को और 24 अगस्त 2020 को होने जा रही है, उसका यूज़र आईडी और पासवर्ड देने वाली हूँ। दोनों ही दिन आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड सेम रहेगा। आप ध्यान से सुनिए, आपका Super 100 एंट्रेंस टेस्ट में यूज़र आईडी होगा 10th class का बोर्ड का रोल नंबर। बेटा ये वही रोल नंबर है जब आपने 10th class की परीक्षा दी थी तो स्कूल की तरफ से आपको एक एडमिट कार्ड मिला था। उस एडमिट कार्ड में जो रोल नंबर लिखा होगा वही रोल नंबर आपको Super 100 एंट्रेंस टेस्ट में एज अ यूज़र आईडी भरना है। पासवर्ड के लिए आपको अपना डेट ऑफ बर्थ भरना है, जिसमें आप डेट लिखेंगे पहले, फिर मंथ लिखेंगे, फिर आप ईयर लिखेंगे। मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे बताने जा रही हूँ। जैसे सपोज़ किसी की बर्थ डेट है 1 जनवरी 2003, तो वो बच्चा लिखेगा 1 की जगह लिखेगा 01, जनवरी की जगह लिखेगा वो 01, क्योंकि हम जनवरी को 1 से डिनोट करते हैं, और 2003 की जगह वो लास्ट की 2 डिजिट लिखेगा 03। तो उस बच्चे के लिए पासवर्ड बनेगा 010103। सपोज़ अगर ऐसे ही किसी बच्चे का डेट ऑफ बर्थ है 7 दिसंबर 2006, तो उसके लिए डेट ऑफ पासवर्ड बनेगा 0712। दिसंबर के लिए हम लिखेंगे 12 और 2006 के लिए लिखेंगे 06, तो उसका पासवर्ड बनेगा 071206। मैं आपको फिर से बताने जा रही हूँ, यूज़र आईडी आपका होगा 10th class का बोर्ड का रोल नंबर। ये वही रोल नंबर है जो कि आपने Super 100 रजिस्ट्रेशन फॉर्म में मेट्रिकुलेशन रोल नंबर के कॉलम में भरा था। और इसी व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से हम आपको एक लिंक भेजेंगे, जिस लिंक को आप क्लिक करके आप वेब पेज खुलेगा जिसमें आप पेपर दे सकते हैं। उसमें आप यूज़र आईडी भरेंगे अपना, फिर पासवर्ड भरेंगे। उस लिंक को आप डायरेक्टली क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्टली उस वेब पेज पे चले जा सकते हैं। अगर किसी कारणवश किसी बच्चे का लिंक खुल नहीं पा रहा है तो वो बच्चा उस लिंक को कॉपी करके गूगल क्रोम खोल के एड्रेस बार में जाके उसको पेस्ट कर देगा, फिर एंटर दबाएगा तो उसका वेब पेज खुल के वो अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड भर के पेपर शुरू हो सकता है उसका। बेटा पेपर आपका ठीक 10:30 बजे ही शुरू होगा पेपर 1 के लिए, पेपर 2 के लिए 2 बजे ही शुरू होगा और ठीक 12:30 बजे ख़त्म हो जाएगा ये पेपर आपका पेपर 1 के लिए, और 4 बजे ख़त्म हो जाएगा पेपर 2 के लिए। आप फिर से ध्यान से सुनिए, ये लिंक आपका 10:30 बजे ही खुलेगा, ठीक ना एक मिनट पहले ना एक मिनट बाद।
और आप इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिए, आप सारे क्वेश्चन पहले ढंग से पढ़िए, जल्दबाजी में सबमिट का बटन नहीं दबाना, क्योंकि सबमिट का बटन दबाते ही वो पेपर आपका सबमिट हो जाएगा, आप फिर से वो पेपर नहीं दे पाएंगे। तो आप पूरे 2 घंटे इस्तेमाल करिए, उसको अच्छी तरह से क्वेश्चन को रीड करिए। क्वेश्चन पेपर दोनों इंग्लिश हिंदी दोनों में होंगे और आप उसका सोच समझ के उसका जवाब भरिए। आप क्वेश्चन को एक बार देने के बाद फिर से रिव्यू भी कर सकते हैं। सपोज़ आपने क्वेश्चन 1 अटेम्प्ट कर लिया और आप क्वेश्चन नंबर 2 या 3 पे आ गए हैं, आपको फिर से चेक करना है कि मैंने क्वेश्चन 1 सही किया है या नहीं किया, तो आप पीछे जाके चेक भी कर सकते हैं, पर आप सबमिट बटन नहीं दबाना। और लिंक की इंफॉर्मेशन आपको दूसरे वीडियो के द्वारा या व्हाट्सएप ग्रुप के द्वारा हम दे दी जाएंगे। धन्यवाद।